नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक चल रहा था मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य, तो उससे संबंधित जो हमारे पार्ट थ्री है, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री इस टॉपिक से संबंधित जो वीडियो थे वह हमने अपलोड कर दिए हैं। और आज के इस वीडियो में इस टॉपिक का हम पार्ट फोर जो है डिस्कस करेंगे। और इसी के साथ हमारा आज का यह जो टॉपिक है मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य, इसी वीडियो की समाप्ति के साथ जो है हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो इसके पहले के वीडियो भी आपने अगर नहीं देखे हो तो उन्हें भी जरूर देखिएगा, साथ ही इस वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। और सबसे पहले पहला जो क्वेश्चन आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है इसको डिस्कस कर लेते हैं। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है कि करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य की स्थापना निम्नलिखित में से किस प्रजाति के पक्षी के संरक्षण के लिए की गई थी। चार ऑप्शन है दूधराज, सोन चिड़िया, बुलबुल या नीलकंठ पक्षी। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है सोन चिड़िया के संरक्षण के लिए करेरा वन्यजीव अभ्यारण्य की जो है आपकी स्थापना की गई थी। मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में करेरा पक्षी अभ्यारण्य है। करेरा में सोन चिड़िया की मौजूदगी का पता चलने पर वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1927 के तहत वर्ष 1981 में करेरा पक्षी अभ्यारण्य की आपकी स्थापना की गई थी। तो करेरा पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? शिवपुरी जिले में स्थित है। इसकी स्थापना 1981 में की गई थी। और किनका संरक्षण यहाँ पर किया जाता है? तो जो सोन चिड़िया है उनके संरक्षण के लिए इसकी स्थापना की गई थी। कितने किलोमीटर में जो है यह आपका फैला हुआ है? तो 202 वर्ग किलोमीटर में यह जो है आपका फैला हुआ है। यहाँ पर 245 प्रजातियों की चिड़िया दर्ज की गई है। यहाँ पर मुख्य रूप से विलुप्त प्राय ग्रेट इंडियन बस्टर्ड सोन चिड़िया का संरक्षण आपका प्रदान किया गया है। तो यह था हमारा करेरा अभ्यारण्य। और इस प्रकार जो है करेरा अभ्यारण्य से क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं कि करेरा अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? आपका शिवपुरी जिले में स्थित है। स्थापना कब हुई थी? 1981 में आपकी जो है इसकी स्थापना की गई थी। और यह जो है यह जो है यहाँ पर किसका संरक्षण किया जाता है? तो सोन चिड़िया का यहाँ पर संरक्षण किया जाता है। और कितने वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है? तो 202 वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश राज्य में कुल कितने जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र आपके स्थित है? चार ऑप्शन है, दो, तीन, चार या पाँच। तो इसका आपका राइट आंसर बनता है वह बनता है बनता है ऑप्शन बी तीन। मध्य प्रदेश राज्य में कुल आपके तीन जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है। कौन कौन से है आइए देख लेते हैं। तो केंद्रीय वन एवं पर्यावरण मंत्रालय द्वारा पंचमढ़ी व अमरकंटक अचानकमार को जैवमंडलीय जैवमंडलीय क्षेत्र घोषित आपका जो है यहाँ पर किया गया था। पंचमढ़ी प्रदेश का प्रथम व देश का दसवां जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है तथा प्रदेश में पन्ना और छतरपुर जिले के भाग भी जैवमंडलीय संरक्षित क्षेत्र जो है आपके घोषित किए गए हैं। ऑप्शन हमारा यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा व सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो देखिए यहाँ पर जो आपका कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जो कि आपका मंडला जिले में स्थित है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। कितने वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है? नौ वर्ग किलोमीटर में। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है तो जीवाश्म डिंडोरी जो राष्ट्रीय उद्यान है आपका प्रदेश का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान है। और कितना क्षेत्रफल है इसका तो 0.27 वर्ग किलोमीटर में जो है ये आपका फैला हुआ है। तो यह थे इन दोनों से जुड़ी आपकी जानकारी। 940 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है, यह 0.27 वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। और जो जीवाश्म उद्यान जो कि आपका डिंडोरी में स्थित है, इसकी स्थापना आपके वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में की गई थी। और जो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, इसकी स्थापना पूछ ली जाए तो 1955 में आपकी इसकी स्थापना की गई थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के बंगाल टाइगरों में से एक है जो कि नेशनल जियोग्राफिक मैगजीन के कवर पर भी जो है आपकी दिखाई गई थी। तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान का वह कौन सा बंगाल टाइगर है जिसे नेशनल जियोग्राफिक जो मैगजीन आती है उसके कवर पर भी दिखाया गया था। चार ऑप्शन है, चार्जर, राम, सीता या मोहिनी। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है सीता। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। सीता बांधवगढ़ बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान के बंगाल टाइगरों में से एक है जो कि नेशनल ज्योग्राफिक मैगजीन के कवर पर भी आपकी दिखाई दी थी। बांधवगढ़ में बंगाल बाघों की दुनिया में सबसे ज़्यादा घनत्व है। यहाँ बड़े और सुंदर बाघ जो है आपके पाए जाते हैं। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की बात करें कहाँ पर स्थित है? उमरिया जिले में स्थित है। वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में इसकी आपकी स्थापना की गई थी। 1993 में इसका प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपका शामिल किया गया। बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है। चरण गंगा नदी जो है आपके बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से ही गुजरती है। तो यह थी इससे जुड़ी जानकारी। अगला क्वेश्चन है, बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य निम्नलिखित में से कौन सी वनस्पति से आपका समृद्ध है? तो यह जो है आपका बांस से जो है आपका समृद्ध है, यानी कि यहाँ पर बांस की बहुतायत पाई जाती है। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य भारत के प्राचीन अभ्यारण्यों में से एक है। यह अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के सतपुड़ा क्षेत्र में आपका फैला हुआ है। इसे अठारह सौ पैंसठ में वन्य जीव अभ्यारण्य का दर्जा भी दिया जा चुका है। यह जो है आपका चार सौ पिचासी वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। बोरी वन्य जीव अभ्यारण्य में समृद्ध वनस्पति और जीव बहुतायत में आपके यहाँ पर पाए जाते हैं। यह अभ्यारण्य शुष्क पर्णपाती वृक्ष जिसमें सागौन प्रमुख और प्रमुख है और बांस के जंगलों से आपका घिरा हुआ है। चलिए देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है घाटीगांव वन्य जीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के किस जिले के पास स्थित है? चार ऑप्शन है, अलीराजपुर, ग्वालियर, झाबुआ या भोपाल। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है ग्वालियर। तो घाटीगांव वन्य जीव अभ्यारण्य आपका ग्वालियर जिले में स्थित है। ग्वालियर से लगभग तीस किलोमीटर दूर शिवपुरी मार्ग पर घाटीगांव वन्य जीव अभ्यारण्य है। सन 1981 में इसको स्थापित किया गया था और यह जो है आपका 511 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। और यहाँ पर ब्लैक बक, चीतल, बंदर, भेड़िया, लोमड़ी, नीलगाय, लकड़बग्गा जो है यहाँ के प्रमुख वन्य जीव है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर डिंडोरी में स्थापित जीवाश्म पार्क का नाम क्या है? चार ऑप्शन है, घुघुआ राष्ट्रीय पार्क, केन जीवाश्म पार्क, सोन जीवाश्म पार्क या कुनो जीवाश्म पार्क। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है घुघुआ राष्ट्रीय जीवाश्म पार्क के नाम से ही डिंडोरी में स्थित जो आपका जीवाश्म पार्क है इसको जाना जाता है। जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले में स्थित है। पौधों के जीवाश्म का राष्ट्रीय उद्यान है जो जिले के सात गांवों में आपका फैला हुआ है। मंडला डिंडोरी की सीमा पर स्थित है। घुघुआ गांव के पास यह पार्क वन विभाग के संरक्षण में आपका संचालित है और राष्ट्रीय जीवाश्म उद्यान घुघुआ के नाम से इसको जाना जाता है। इसे घुघुआ फासिल पार्क भी कहा जाता है। डिंडोरी जिले में स्थित घुघुआ जीवा जीवाश्म नेशनल पार्क एक खास स्थान है। यहाँ पर छः करोड़ वर्ष पुराने पेड़ों के जीवाश्म अमूल्य धरोहर के रूप में मौजूद है। पुराने पेड़ों के जीवाश्म अमूल्य धरोहर के रूप में आपके यहीं पर मौजूद है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर जो कि आठवें नंबर का है कि भारत में कौन से वन्य जीव अभ्यारण्य राष्ट्रीय उद्यान ने प्रथम बार आधिकारिक तौर पर भूर सिंह नामक एक मेस्कोट या अपना शुभंकर बनाया है? तो यह है हमारा कान्हा नेशनल पार्क या कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। कान्हा टाइगर रिजर्व मार्च 2017 के अंतिम सप्ताह में भारत का पहला टाइगर रिजर्व बना, जिसने आधिकारिक रूप से एक शुभंकर जारी किया। शुभंकर का नाम है भूरा भूर सिंह है, जो कि एक बारहसिंगा है। यह कदम सख्त जमीन पर पाए जाने वाले बारहसिंगा को रिजर्व की भावना के तौर पर प्रस्तुत करने के लिए उठाया गया था। यह विलुप्त होने की संभावना से प्रजातियों को बचाने के प्रति जागरूकता भी फैलाएगा। साथ ही बारहसिंगा प्रदेश का राज्य पशु भी आपका है। तो कान्हा टाइगर रिजर्व दुनिया का एकमात्र ऐसा स्थान है जहाँ हिरणों की यह प्रजाति या ब्रेड ड्रिप प्रजाति जो है आपके यहाँ पर पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित बाघ अभ्यारण्यों में से कौन से पर चरण गंगा नदी का प्रवाह होता है या किस अभ्यारण्य से जो है आपकी चरण गंगा नदी प्रभावित होती है? तो कई बार आपको बता चुका हूँ, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से यह नदी जो है आपकी प्रभावित होती है। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कितने वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है? 448 वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है। बांधव बांधवगढ़ जो है आपका बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ है। साथ ही इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। उन्नीस सौ तिरानवे में इसको आपका जो है प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल किया गया। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी वनस्पति अधिकतर कान्हा नेशनल पार्क में पाई जाती है? नीम के पेड़, नारियल के पेड़, साल के पेड़ या कक्ष वनस्पति। तो साल के पेड़ जो है आपके जो कान्हा किसली नेशनल पार्क है इसमें बहुत आयत में पाई जाती है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के मंडला एवं बालाघाट जिले में स्थित है। यह जो है 940 वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में आपका फैला हुआ है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में जो आपके घास के मैदान, साल के पेड़ और बांस के जंगल और वन्य जीवन के लिए मानव स्वर्ग है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित बाघ अभ्यारण्यों में से किसमें एक किला एवं संस्कृत शिलालेख के साथ गुफा मंदिर भी आपके यहाँ पर स्थित है? चार ऑप्शन है, कान्हा बाघ अभ्यारण्य, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, पेंच बाघ अभ्यारण्य या बांधवगढ़ बाघ अभ्यारण्य। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन डी, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में जो है आपका एक किला और संस्कृत शिलालेख के साथ एक गुफा मंदिर भी है।
बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित है। यह वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में बाप का बनाया गया था और यह चार सौ अड़तालीस वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। बत्तीस पहाड़ियों से आपका यह जो घिरा हुआ है और इसी राष्ट्रीय उद्यान में आपका एक किला और संस्कृत शिलालेख के साथ गुफा मंदिर भी आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सरदारपुर वन्यजीव अभ्यारण्य कौन से जिले में आपका स्थित है? चार ऑप्शन है दमोह, खंडवा, रतलाम या धार। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है मध्य प्रदेश के मध्य प्रदेश क्या, अरे सॉरी, यहाँ पर सरदारपुर वन्यजीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के कौन से जिले में स्थित है? तो देखिए यह सरदारपुर वन्यजीव अभ्यारण्य जो है आपका मध्य प्रदेश के रतला सॉरी धार जिले में आपका स्थित है। ऑप्शन डी जो है इसका राइट आंसर बनता है। तो सरदारपुर वन्य जीव अभ्यारण्य मध्य प्रदेश के धार जिले में स्थित है। यह अभ्यारण्य वर्ष 1983 में आपका बनाया गया था, जबकि वीरांगना दुर्गावती अभ्यारण्य दमोह जिले में और सैलाना अभ्यारण्य रतलाम जिले में स्थित है। और यह जो सरदारपुर का वन्य जीव अभ्यारण्य है खरमोर पक्षी के संरक्षण के लिए जो है आपका प्रसिद्ध है। तो मध्य प्रदेश के दो ऐसे अभ्यारण्य है, पहला है आपका खरमोर, पहला है सरदारपुर अभ्यारण्य और दूसरा है सैलाना अभ्यारण्य। ये दोनों जो है आपके खरमोर पक्षी अभ्यारण्य के संरक्षण के लिए जाने जाते हैं। तो सरदारपुर अभ्यारण्य आपका धार जिले में स्थित है और सैलाना अभ्यारण्य आपका रतलाम जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष में टाइगर रिजर्व आपका घोषित किया गया? चार ऑप्शन है 1996, 1994, 1993 या 1995। तो इसका आपका राइट आंसर बनता है ऑप्शन बी 1994 में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को आपका टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो है आपका शामिल किया गया या टाइगर रिजर्व इसको घोषित किया गया। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान 1994 में 1994 में टाइगर रिजर्व आपको घोषित किया गया। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश का प्रसिद्ध पर्यटन स्थल है। यहाँ भारत की कुछ सर्वोत्तम वन्य जीवन प्रजातियां भी आपकी पाई जाती है। राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के लगभग मध्य में खजुराहो से सत्तावन किलोमीटर दूरी पर पन्ना जिले में जो है आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, नर्मदा नदी के किस ओर सतपुड़ा टाइगर रिजर्व स्थित है? तो नर्मदा नदी के दक्षिण में जो है आपका सतपुड़ा टाइगर रिजर्व स्थित है। नर्मदा नदी की बात करें उद्गम कहाँ से होता है, तो इसका जो उद्गम है आपका अमरकंटक जिले से जो है इसका उद्गम होता है। इसकी कुल लंबाई आपकी 1312 किलोमीटर है और मध्य प्रदेश में इसकी जो आपकी लंबाई है 1077 किलोमीटर है और यह जो है आपके अरब सागर में जाकर गिरती है। और मध्य जो देश का दूसरा सबसे ऊंचा बांध सरदार सरोवर बांध जो है आपका यहीं पर नर्मदा नदी पर ही जो है आपका स्थित है। साथ ही नर्मदा नदी पर कुछ प्रमुख जलप्रपात है जिसमें आपका दुग्धधारा जलप्रपात, कपिलधारा जलप्रपात, मंदार जलप्रपात, दर्दी जलप्रपात यह प्रमुख जलप्रपात भी आपके नर्मदा नदी पर ही स्थित है। तो यह जो आपका सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में सतपुड़ा की बीहड़ पहाड़ियों में बसा हुआ है। यह अभ्यारण्य जैव विविधता से परिपूर्ण है और यह जो है यह जो अभ्यारण्य है मध्य नर्मदा नदी के दक्षिण में आपका स्थित है।
अगला क्वेश्चन, पेंच बाघ अभ्यारण्य किन जिलों में स्थित है? तो यह जो है आपका सिवनी और छिंदवाड़ा जिलों में जो है आपका स्थित है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर बनता है। पेंच अभ्यारण्य जो है आपका पेंच राष्ट्रीय उद्यान किन जो दो जिलों के अंतर्गत आपका आता है? तो सिवनी और छिंदवाड़ा जिलों में आपका फैला हुआ है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान सिवनी और छिंदवाड़ा जिलों में स्थित है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित कई बाघ अभ्यारण्यों में से एक है। इस अभ्यारण्य का नाम पेंच नदी के नाम पर ही आपका रखा गया है। यह अभ्यारण्य नागपुर और जबलपुर के बीच राष्ट्रीय राजमार्ग सात पर खवासा शहर से 12 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। निकटतम रेलवे और हवाई अड्डा नागपुर में जो है आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश में प्रथम बार सफ़ेद बाघ को कब देखा गया? तो मध्य प्रदेश में प्रथम बार जो आपका सफ़ेद बाघ देखा गया था 1915 में, जो बघेलखंड वाला क्षेत्र है आपका यहीं पर देखा गया था। तो मध्य प्रदेश में 1915 के दशक में पहली बार सफ़ेद बाघ विंध्य क्षेत्र में आपका देखा गया। हालांकि इस दुर्लभ नस्ल के सफ़ेद बाघ की वर्ष 1920 में मृत्यु हो गई थी। वर्ष 1951 में मोहन नामक एक सफ़ेद बाघ शावक को रीवा के महाराजा मार्तंड सिंह ने जो है पकड़ा था। बाद में यही शावक दुनिया भर के सभी ज्ञात सफ़ेद बाघों के प्रजनन का कारण बना। वहीं मध्य प्रदेश सरकार द्वारा मुकुंदपुर जो कि आपका सतना जिले में है, दुनिया के पहले व्हाइट टाइगर सफारी लोगों के लिए जो है आपकी खोल दी गई है। तो यह भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनता है। और टाइगर सफारी जो है इसकी स्थापना आपकी कब की गई थी? तो 2016 में इसको सतना जिले के मुकुंदपुर में आपका स्थापित किया गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, संजय राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश और किस राज्य में आता है? तो यह जो है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ राज्य में आपका फैला हुआ है। मध्य प्रदेश के विभाजन से पहले मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान आपका संजय राष्ट्रीय उद्यान हुआ करता था, लेकिन विभाजन के बाद मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान आपका कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान होने लगा है। संजय राष्ट्रीय उद्यान भारत के मध्य प्रदेश राज्य में सीधी जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है और यह जो है आपका चार सौ छाछठ वर्ग किलोमीटर के अंतर्गत आता है। यह जो है मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ दोनों राज्य के अंतर्गत आपका आता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के निम्नलिखित वनों में से किसमें नेशनल ज्योग्राफिक के पुरस्कार विजेता land of the tigers shoot की गई थी? चार ऑप्शन है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, बांधव राष्ट्रीय उद्यान, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आपका राइट आंसर बनता है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में जो आपकी एक नेशनल ज्योग्राफिक पुरस्कार विजेता एक मूवी है लैंड ऑफ द टाइगर्स, यह कहाँ पर शूट हुई थी? तो यह जो है आपके कान्हा राष्ट्रीय उद्यान में जो है शूट हुई थी, शूट की गई थी। कान्हा जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए विख्यात है जीव जंतुओं का पार्क 940 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्र में आपका फैला हुआ है। रुडयार्ड किपलिंग के प्रसिद्ध किताब और धारावाहिक जंगल के बुक की भी प्रेरणा इसी स्थान से ली गई है। पुस्तक में वर्णित यह स्थान मोगली, बगीरा, शेर खान आदि पात्रों का निवास स्थल है। सन उन्नीस सौ तिहत्तर प्रोजेक्ट टाइगर के तहत इस उद्यान का 917 वर्ग किलोमीटर का क्षेत्र कान्हा व्याघ्र संरक्षित क्षेत्र घोषित कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, निम्नलिखित में से कौन सा टाइगर रिजर्व नहीं है? तो जो आपका माधव राष्ट्रीय उद्यान है यह जो है आपका टाइगर रिजर्व नहीं है। ऊपर के तीनों जो है इनको प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपका शामिल किया गया है। माधव राष्ट्रीय उद्यान इसकी बात करें, इसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में हुई थी। किस जिले में स्थित है? आपका शिवपुरी जिले के अंतर्गत आता है। साथ ही इनसे जुड़ी कुछ और जानकारी के जो संजय डुबरी राष्ट्रीय पार्क जो कि 1981 में आपका इसकी स्थापना हुई, तो इसका प्रोजेक्ट टाइगर में 2018 में आपका शामिल किया गया। सतपुड़ा राष्ट्रीय पार्क है जिसकी स्थापना 1983 में हुई थी, यह उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार में आपका प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल किया गया। वहीं कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जिसकी स्थापना आपके 1955 में हुई थी, इसे 1974 में शामिल किया गया। वहीं माधव राष्ट्रीय उद्यान जिसकी स्थापना 1958 में हुई थी, इसको जो है आपका प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल नहीं किया गया। मध्य प्रदेश के छह ऐसे राष्ट्रीय उद्यान है जो कि प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपके शामिल है। साथ ही एक ऐसा अभ्यारण्य है जो कि प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल है, उसका नाम है रातापानी अभ्यारण्य, जो कि आपका रायसेन जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश का कौन सा राष्ट्रीय उद्यान सबसे बड़ा है? तो कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। 940 वर्ग किलोमीटर में फैला है। 33 में अभयवन बनाया था, उन्नीस सौ बावन में अभ्यारण्य बनाया गया, उन्नीस सौ पचपन में इसको राष्ट्रीय उद्यान बनाया गया, साथ ही उन्नीस सौ चौहत्तर में इसे प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपका शामिल किया गया था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि किस राष्ट्रीय उद्यान में मोगली लैंड आपका बनाया गया है? चार ऑप्शन है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान या संजय राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है पेंच राष्ट्रीय उद्यान में जो है आपका मोगली लैंड जो है बनाया गया है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान आपका जो है दो जिलों में फैला हुआ है। किन किन जिलों में आपका फैला हुआ है? तो सिवनी और छिंदवाड़ा जिलों में जो है आपका फैला हुआ है और यहीं पर जो है आपका मोगली लैंड बनाया गया है और इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जो है आपका पेंच राष्ट्रीय उद्यान को ही जाना जाता है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। तो इस स्थान का नामकरण पेंच नदी के कारण जी भी ही पेंच नदी के कारण ही जो है इसका नाम पेंच नेशनल पार्क पड़ा है। और यहाँ पर जो है यह पार्क मध्य प्रदेश की दक्षिणी सीमा से जो है महाराष्ट्र के पास आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है कि मध्य प्रदेश में स्थित है निम्नलिखित बाघ अभ्यारण्यों में कौन सा मोगली की असली भूमि और रुडयार्ड किपलिंग द्वारा लिखित प्रसिद्ध पुस्तक जंगल बुक का क्षेत्र माना जाता है? तो यह माना जाता है आपका पेंच राष्ट्रीय उद्यान, जिससे जुड़ी जानकारी जो है आपको अभी यहाँ पर बताए। तो छिंदवाड़ा और सिवनी जिले में फैला पेंच राष्ट्रीय उद्यान मोगली की असली भूमि और रुडयार्ड किपलिंग द्वारा लिखित जब द जंगल बुक का जो है आपका क्षेत्र माना जाता है। इस राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना आपकी 1983 में हुई थी। दो सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में यह आपका फैला हुआ है और यह जो है सिवनी और छिंदवाड़ा जिलों में आपका विस्तृत है। और यहाँ पर वन्य प्राणी कौन कौन से है? तो बाघ, चीतल, तेंदुआ, सांभर, गोर आदि वन्य जीव जो प्राणी है आपके यहीं पर पाए जाते हैं। तो इसी के साथ हमारा ये जो टॉपिक था मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य, इसी वीडियो के साथ जो है हमारा कंप्लीट होता है। इसको जो है हमने चार वीडियो में इसको पढ़ा है, तो ये चारों के चारों वीडियो आप एक से दो बार जरूर देखिएगा ताकि यह वाला टॉपिक जो है आपका अच्छे से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के माध्यम से कवर हो जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। इसी प्रकार के वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो thank you very much.